नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे RELIANCE POWER STOCK के बारे में। जो लोग मुझे रेगुलरली फॉलो करते हैं उनको पता है कि 34 was a major resistance zone और इसके ब्रेकआउट पे जो हमारा बात हुआ था वो 52 और 70 के एक्सपेक्टेशन का। यही बात मैं अगेन एंड अगेन हमारे प्रीमियम टेलीग्राम पे आपके साथ कहे हैं। यहाँ अगर आप RELIANCE POWER में देखेंगे तो हमने कहा कि कंटिन्यू स्ट्रांग है। यहाँ देखेंगे अब 1525 करोड़ के प्रेफरेंशियल इशू की खबर हमने देखी। उस, उसके पहले हमने देखा यहाँ पे कि डेट जो गारंटर वाला डेट था 3831 करोड़ का उसका, और कंटिन्यूअस में इसके स्ट्रॉन्ग ट्रेंड की बात आपके साथ हमारे प्रीमियम टेलीग्राम बिल्कुल फ्री है उस पे कर रहा हूं। अब इसके अपडेट देखें तो ये अपडेट रहा ही है, अनाउंसमेंट कुछ बड़ी नहीं रही, ये debt free stand alone basis पे और प्रेफरेंशियल इशू वाला जो फ्यूल डाला इस स्टॉक में, उसके बाद इसने हाईवे को पकड़ा और अभी भी दौड़ते दिख रहा है। अगर इसके ट्रेंड रुके तो 52 के आसपास ही रुकेंगे। आज भी इस स्टॉक में 2.4 करोड़ बायर एएसएम कैटेगरी 1 में आ चुका है स्टॉक, फिर भी इतनी बायरनेस दिख रही है। अब ये जब इस प्रकार के काफी कंसोलिडेट फॉर्म का जब भी ब्रेकआउट 1 2 3 4 5, मतलब ऐसे जब भी ब्रेकआउट होता है वो ट्रेंड 90 डिग्री एंगल जाता है और ये 52 54 के आसपास ही ये टूटेगा, या हो सकता है 48 52 के आसपास टूटेगा। तो जो ऑलरेडी इन्वेस्टेड है ठीक है, फ्रेश बायर तो खरीद नहीं पाएंगे क्योंकि ये स्टॉक अपर सर्किट पे है। अब इसके जो सर्किट या थोड़े बहुत जो सप्लाई दिखेंगे वो ये वाला लेवल मान लो, पहला तो थोड़ा बहुत, हाँ ये वाला 50 और ये लगभग लगभग यहाँ देखेंगे तो इसको थोड़ा ऊपर आप कर लें तो 47 58 के आसपास आपको थोड़े बहुत रिट्रेसमेंट दिखेंगे। अभी भी ओवरऑल ट्रेंड स्ट्रांग है और मुझे लगता है कि कंटिन्यू करते देख सकता है।